Hello and welcome to Achiever's Hive dear learners. आज हम इंट्रोडक्शन टू Psychology बिगिन कर रहे हैं। This video is for BA first students, but I would like to tell you कि ये जो वीडियो है, ये जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे और जिस बुक से हम डिस्कस करेंगे, they are the easiest, easiest way to understand psychology. तो ऐसे सभी लोग जो psychology में इंटरेस्ट रखते हैं और psychology को समझना चाहते हैं, इस बुक को पढ़ सकते हैं। आज, अ, जो हम बिगिन करेंगे that will be unit 1, introduction to psychology. और ये एक जनरल टॉपिक है, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है। इस वीडियो की जो स्पेशलिटी रहेगी इस पूरी सीरीज़ की, इसमें हम एक खास बात करने वाले हैं कि हर एक टॉपिक को स्टडी करने के बाद उस पर बेस्ड questions को भी सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ करेंगे इसी वीडियो के एंड में। तो आपको पूरे वीडियो में बने रहना है। इंट्रोडक्शन टू Psychology में जो आज हमारा टॉपिक है वो है, अ, psychology के बारे में हम पढ़ेंगे, सब्जेक्ट एक्सप्लेनेशन हम पढ़ेंगे, जिसमें पहला टॉपिक है डेफिनेशन ऑफ Psychology, जिसमें कुछ स्पेसिफिक डेफिनेशंस की भी बात करेंगे कि आपको एग्जाम्स में डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए क्या चाहिए होता है। तो चलिए आज की ये, अ, चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये एक बहुत ही ईजी बुक है जो आप इजीली नेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उससे भी आसान तरीका है, आप हमारे चैनल पे विजिट करके ईजिली इस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कुछ सर्च नहीं करना पड़ेगा। चैनल का जो लिंक है हमारे telegram channel का, वो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो चैप्टर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले टॉपिक यानी psychology के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। Psychology के बारे में आपने आज तक बहुत कुछ सुना होगा, पढ़ा भी होगा, लेकिन जो आज हम बात करेंगे वो टू द पॉइंट करेंगे कि psychology क्या है। एक बेसिक और अप्लाइड साइंस दोनों है। बेसिक साइंस इसलिए है क्योंकि ये हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बेसिक देती है, चाहे वो ह्यूमन बिहेवियर के बारे में हो, चाहे वो मेंटल प्रोसेसेस के बारे में हो। और अप्लाइड साइंस इसलिए है क्योंकि ये वो साइंस है जिसका हमारी लाइफ में प्रैक्टिकली इम्प्लीकेशन होता है। Psychology पढ़ने वाले बच्चे अक्सर ये बात भी कहते हैं कि मैम इस, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम रियल लाइफ में इम्प्लीमेंट कर पाते हैं। तो जो psychology है वो एक अप्लाइड साइंस है और बेसिक साइंस तो है ही। ये एक ऐसी साइंस है जो ह्यूमन और एनिमल बिहेवियर के साथ डील करती है। देखिए, ह्यूमन बिहेवियर तक तो आपने आज तक पढ़ा था, सुना था, लेकिन एनिमल बिहेवियर जो है वो यहाँ पे इंट्रोड्यूस्ड है, क्योंकि अब जब आप psychology में आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इतने सारे साइकोलॉजिस्ट हैं जिनमें से कुछ के बारे में आपने सुना भी है, जैसे इवान पावलोव का नाम आपने सुना है, स्किनर का आपने नाम सुना है। इन लोगों ने बर्ड्स पर या एनिमल्स पर अपने एक्सपेरिमेंट्स किए हैं। तो psychology में ह्यूमन बिहेवियर के अलावा एनिमल के बिहेवियर को भी स्टडी किया जाता है। और कई, कई एक्सपेरिमेंट्स ऐसे हैं, कई साइकोलॉजिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने सबसे पहले एनिमल्स पर ही एक्सपेरिमेंट्स किए हैं और उसके बाद उनको जनरलाइज किया है ह्यूमन पर। जैसे कि मंकी पर, चिंपैंजी पर जो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं उनको ह्यूमन बिहेवियर पर भी अप्लाई किया गया है। साइकोलॉजिस्ट ह्यूमन्स, अ, को तो स्टडी करते ही हैं, लेकिन वो एनिमल्स को भी स्टडी करते हैं। ये एक बहुत important पॉइंट है यहाँ समझने वाला। What makes the people and animals tick is what goes on inside their bodies and brains as well as what they do.
अगर आपने कभी भी एनिमल्स के बिहेवियर को नोटिस किया है तो आपने देखा होगा कि वो बहुत सारी बातों को समझते हैं। जिन लोगों के घरों में पेट्स हैं वो इस बात को बहुत अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। ह्यूमन के बारे में तो हम यहाँ बात नहीं कर रहे हैं अभी, क्योंकि ह्यूमन का तो हम जानते ही हैं कि जो हम कहते हैं दूसरे को हम समझा सकते हैं, हमारी एक लैंग्वेज होती है, हमारा एक कम्युनिकेशन होता है। लेकिन एनिमल्स के भी बीच में आपने चीज़ देखी है कि वो भी आपस में बातों को समझते हैं और उनका अपना एक तरीका होता है। और अगर हम भी एनिमल्स से कुछ बात करते हैं या उन्हें कुछ कहते हैं, प्यार से पुचकारते हैं, तो उनका बिहेवियर देखने लायक होता है। तो हम इस, अ, जो टॉपिक है आज की इस क्लास में डिटेल में बात करेंगे कि क्या psychology की जो डेफिनेशंस हैं, किस तरह से ह्यूमन psychology या एनिमल psychology वर्क करती है। एक बहुत कॉमन चीज़ है जिसको आप काफ़ी समय से पढ़ते आ रहे होंगे psychology की, जब मॉडर्न डेफिनेशन की बात की जाती है, यानी एट प्रेजेंट psychology क्या है। Psychology is the study of human behaviour and mind and mental processes too. तीन चीज़ें हाईलाइटेड हैं जो मॉडर्न psychology में आती हैं। आप ये देख सकते हैं स्क्रीन पर जो लिखा है, इसमें मेंशन्ड है वही एक कॉमन सी बात की जो psychology है वो ग्रीक वर्ड से निकला है, साइकी एंड लोगस से। साइकी का मतलब होता है सोल, लोगस का मतलब होता है रीज़न और साइंस। लेकिन ये जो साइकी एंड लोगस है ये तब, अ, एप्लीकेबल हुआ था जब psychology फिलॉसफी से अलग हुई थी। आज भी psychology के रूट्स जो हैं वो फिलॉसफी में ही हैं, और जब psychology फिलॉसफी से अलग हुई, इसको एक स्पेसिफिक रिकग्निशन मिला, तब psychology को साइंस ऑफ सोल कहा जाता था। लेकिन आज के टाइम में ये बहुत मॉडिफाई हो चुकी है। साइंस ऑफ सोल से ये बदल के साइंस, अ, ऑफ बिहेवियर में कन्वर्ट हुई। जब बिहेवियरिज्म आया, आपने बिहेवियरिज्म का नाम सुना है, जब बिहेवियरिज्म आया ये बिहेवियर में कन्वर्ट हुई, धीरे धीरे और चेंज होती गई, और आज के टाइम में जो मॉडर्न psychology है उसमें ह्यूमन बिहेवियर के बारे में डिटेल में पढ़ा जाता है। मेंटल प्रोसेसेस यानी हमारा मा-, ब्रेन जो फंक्शनिंग करता है, कॉग्निशन, परसेप्शन, अंडरस्टैंडिंग, इन सब चीज़ों को psychology में स्टडी किया जाता है। और हमारा माइंड, हमारा माइंड एक प्रोसेसर होता है ब्रेन का, माइंड कैसे वर्क करता है इसको भी psychology में पढ़ा जाता है। On this base, earlier psychology was called as a science of soul, but today psychology has become a science of physics, botany, chemistry, biology. हर चीज़ में आप देखिए psychology को आप देखेंगे कि वो कनेक्टेड है। सोशल psychology भी है। हर एक psychology का जो है वो अपना एक टाइप है। टाइप्स ऑफ psychology में हम इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे। लेकिन जो psychology का सब्जेक्ट मैटर है, what does subject matter means, जो उसका कोर कंटेंट है कि जो बेसिक है वो किसी भी फील्ड से जुड़ जाए, लेकिन उस, उसका जो बेसिक कंटेंट है वो बिहेवियर है। यहाँ पे बिहेवियर ज़रूर मेंशन है, आप behaviour, mental processes and mind तीनों को साथ लेके चल सकते हैं। ये जो बिहेवियर वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है ये रिप्रेजेंट करता है पूरे ही, अ, जो तीनों वर्ड्स मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं उनको लिया जाता है। तो बेसिकली psychology अब ह्यूमन बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस को साइंटिफिक वे में स्टडी किया जाता है। तो इसीलिए हम psychology को एक साइंस भी कहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी साइंस है जिसमें ह्यूमन बिहेवियर को साइंटिफिकली स्टडी किया जाता है। देखिए यहाँ पे एक डेफिनेशन भी दी है, psychology is the study, scientific study of behaviour and mental processes.
In this definition, behavior, mental processes and scientific concepts are important. Behavior includes all of our outward actions and reactions such as talking, facial expression and movements. जो कुछ भी हम बाहरी तौर पर, अ, रिफ्लेक्ट करते हैं वो हमारा बिहेवियर है, लेकिन हमारा बिहेवियर इंटरनल भी होता है, इसीलिए हम बिहेवियर को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, overt behaviour and covert behaviour, यानी internal behaviour and external behaviour. Internally जो हमारा बिहेवियर होता है वो हम खुद ज़्यादा फील कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा एक्सटर्नल बिहेवियर है वो हम दुनिया को ज़्यादा दिखा पाते हैं। Behaviour includes anything a person और animal does that can be observed in some way. वही बिहेवियर है जो बेहतर तरीके से नज़र आ सकता है, जिसको ऑब्जर्व किया जा सकता है। और मेंटल प्रोसेसेस वो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, कोवर्ट एक्टिविटीज़ होती हैं जो हमारा माइंड रिफ्लेक्ट करता है, जिसके बारे में हमने भी बात भी की थी। Thinking, feeling, learning and remembering and a lot of things, जो कुछ भी हमारा माइंड, अ, रिफ्लेक्ट करता है एक्शंस, उन सबको हम मेंटल प्रोसेसेस कहते हैं। इन मेंटल प्रोसेसेस को हम कॉग्निटिव प्रोसेस भी कहते हैं। और यहीं से एक Psychology की नई टर्म निकल कर आती है, जिसको हम बोलते हैं, नई ब्रांच निकल कर आती है, जिसे हम कहते हैं cognitivepsychology। Cognitivepsychology इसी चीज़ पर बेस्ड है कि ये जो हमारा ब्रेन डिफरेंट प्रोसेसेस करता है, हमारा माइंड जो है वो प्रोसेसेस करता है, वो मेंटल प्रोसेसेस किस तरह से होते हैं। तो इसके अंदर मेजर मेंटल प्रोसेसेस को स्टडी किया जाता है और यही कहलाती है cognitivepsychology। लेकिन ये साइंटिफिक क्यों है? क्योंकि to study behavior and mental processes in both human and animals, psychologists have to observe them systematically and objectively. किसी भी पर्सन का जो ह्यूमन का जो बिहेवियर है या एनिमल का जो बिहेवियर है, उसको स्टडी करने के लिए हमें साइंटिफिक वे में जाना होगा। हम रफली कोई भी डेफिनेशन नहीं दे सकते क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर बहुत ज़्यादा वेरी करता है, और साइंटिफिक मेथड्स का यूज़ करके ही साइकोलॉजिस्ट इन क्वेश्चन के आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं कि जो ह्यूमन होते हैं वो एक दूसरे से वेरी क्यों करते हैं, उनका बिहेवियर इस तरह का क्यों है। तो ये सब चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। अब हम आप स्क्रीन पर देख सकते हैं Psychology की कुछ डेफिनेशंस हैं। Psychology is a science which aims to give us better understanding and control of the behavior of the organism as a whole. ये डेफिनेशन विलियम मैकडूगल ने दी थी, एक पॉपुलर डेफिनेशन है। और दूसरी है Psychology is the science of behaviour, ये जे बी वॉटसन ने दी थी। ये दो डेफिनेशंस हैं, आप इन्हें लर्न कर सकते हैं क्योंकि जब आप अपने एग्जाम में डिस्क्रिप्टिव लिखते हैं तो आपको Psychology की डेफिनेशंस उसके इंट्रोडक्शन में लिखनी बहुत ज़रूरी होती हैं, आप नहीं छोड़कर चल सकते और आपकी नॉलेज के लिए भी आपको पता होना चाहिए। ये दो डेफिनेशंस हैं जो मैंने यहाँ मेंशन की हैं, आप चाहें तो कोई भी और डेफिनेशंस ले सकते हैं जो आपको ईजी लगे या आपको लगे कि मुझे ये याद करना थोड़ा आसान हो रहा है, तो आप कोई भी डेफिनेशंस ले सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगर शॉर्ट में कहें कि मॉडर्न डेफिनेशन ऑफ Psychology किस चीज़ पर फोकस करती है, Psychology एक साइंस है, Psychology बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस को स्टडी करती है बाय यूजिंग साइंटिफिक मेथड्स। अब हम आ चुके हैं वीडियो के एंड में, जहां पर हम एक क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे।
आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कुछ questions हैं, mcq हैं। इन 5 questions को आप क्विकली देख लीजिए और अपने आंसर्स अपने माइंड में आप सेट कर लीजिए। उसके बाद हम यहाँ पर आंसर्स को डिस्कस करेंगे।
तो चलिए आज की क्लास में जितना कुछ आपने पढ़ा है इंट्रोडक्शन टू Psychology में, उसके बेसिस पर कुछ questions हैं हमारे सामने mcq, इनको हम क्विकली डिस्कस करेंगे। Question number 1 is psychology is basic and which science. यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, जिसमें से हमारा जो ऑप्शन नंबर 1 है that is natural, theoretical, applied and scientific. आपने अभी भी स्टडी किया है कि बेसिक और एक अप्लाइड साइंस होती है, तो option C is the correct one. Psychologist do study people but they study which one too. इसके अलावा किसको स्टडी करते हैं, तो प्रायोरिटी पे हमारा एनिमल्स रहेगा। ऐसे तो बर्ड्स के बारे में भी है कुछ एक्सपेरिमेंट्स, बट, uh, मेजरली हम ह्यूमन के अलावा एनिमल्स को ही कंसीडर करते हैं। Psychology word comes from which, uh, word, जो कि जिसका मीनिंग साइकी एंड लोगस होता है, जिसमें दो वर्ड साइकी एंड लोगस से मिलकर ये बना है, and the answer is Greek. You must remember this. Today the subject matter of psychology is, यानी कि Psychology किस चीज़ पर फोकस करती है प्रेजेंट में, दैट इज़ बिहेवियर। और अगर आपको ये क्वेश्चन थोड़ा मॉडिफाई कर दिया जाए कि पूछा जाए कि इनिशियली Psychology का सब्जेक्ट मैटर क्या था, तो वो सोल रहेगा, बट प्रेजेंट में बिहेवियर है। And the mental processes are also called which processes, cognitive, scientific, physiological and social. तो मेंटल प्रोसेसेस को हम कॉग्निटिव प्रोसेसेस भी कहते हैं, ये इसका दूसरा नाम है। तो ये था हमारा आज की क्लास, जिसमें हमने कुछ टॉपिक्स को पढ़ने के बाद mcqs डिस्कस किए हैं। आई होप आपको ये कंटेंट समझ में आया होगा। If you have liked the video then please like it, and if you have understood it well then please let me know through your comment section. Subscribe to the channel if you have not done it yet. See you very soon in the next video. Till then take care. Bye bye.